हमने सेकंड मोशन ऑफ इक्वेशन किया था। जो सेकंड मोशन ऑफ इक्वेशन था वो क्या था आपके पास, S is equal to U T plus a half A T square, ठीक है। आज हम करते हैं जो थर्ड आपके मोशन ऑफ इक्वेशन होता है वो V square minus U square is equal to two A S. जो आपका फर्स्ट मोशन ऑफ इक्वेशन था वो क्या था, V is equal to U plus A T. वो आपको, आप इसको ये भी बोल सकते हो कि V is equal to U plus A T आपका क्या है, वेलोसिटी टाइम रिलेशन, ठीक है। जो आपका second motion of equation S is equal to U T plus half A T square, इसको आप पोजीशन टाइम रिलेशन भी बोल सकते हो। अब करते हैं जो आपका थर्ड मोशन ऑफ इक्वेशन होता है V square minus U square is equal to two A S, ठीक है। अब देखो V square minus U square is equal to two A S, इसको आप ये भी बोल सकते हो कि ये आपका कौन सा रिलेशन है, वेलोसिटी पोजीशन रिलेशन। इसमें कौन कौन सी वेलोसिटी की और पोजीशन रिलेशन है, ठीक है। अब देखो इसमें आपका कौन सा फॉर्मूला लगेगा, इसमें आपका फॉर्मूला लगेगा S is equal to area of the trapezium. इसमें आपका फॉर्मूला लगेगा एरिया ऑफ द ट्रेपीजियम वाला, ठीक है। जो एरिया ऑफ द ट्रेपीजियम का फॉर्मूला आपने कल पढ़ा था, देखो जो एरिया ऑफ द ट्रेपीजियम का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है आपके पास, one by two sum of parallel side into में one non parallel side. One by two sum of the parallel side हो, हो जाएगा, मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा आपके पास है वन नॉन में पैरेलल साइड, ठीक है। अब देखो one by two sum of the parallel side क्या आएंगे इसमें, into one non parallel side, तो one by two sum of the parallel side कौन कौन सी आएंगी, ओ ए प्लस बी सी, ठीक है। यानी कि sum of the parallel side ये वाली और ये वाली, ठीक है। क्या आ जाएगा आपके पास O A plus B C into में वन नॉन पैरेलल साइड। ये क्या है आपके पास नॉन पैरेलल साइड, ये दोनों क्या है देखो ये वाली ये वाली आपस में क्या है पैरेलल है। तो एरिया ऑफ द ट्रेपीजियम का फॉर्मूला होता है कि one by two area of the parallel side, area of the parallel side क्या हो गया आपके पास है, जो आपका ये था one by two parallel side क्या हो गई ओ ए प्लस में बी सी, ठीक है, इंटू में one non parallel side, non parallel side आपके पास क्या है ओ सी, ठीक है। आपने यहाँ पे वैल्यू पुट कर दी one by two O A plus B C into में ओ सी। अब देखो आपको वैल्यू पुट करनी है ओ ए की और बी सी की। अब देखो ओ से लेकर ए तक आपने जो देखो ग्राफ किया था, देखो सबसे पहले आपका जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ होता है वो जीरो से स्टार्ट नहीं होता, उसकी कुछ वैल्यू होती है, इसलिए ये वाला ग्राफ यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। बाद में आपने इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला दिया, ठीक है, इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला दिया और इस पॉइंट को यहाँ से ज्वाइन कर दिया। अब देखो ओ से लेकर आपने कुछ पॉइंट ले लिए O A B C D G, ठीक है, आप कुछ भी पॉइंट ले सकते हो, ठीक है। अब आपने ओ से लेकर आप यू ए तक आपने क्या ले ली, इनिशियल वेलोसिटी ले ली यू, आपने बी से लेकर सी तक आपने क्या ले ली, वी ले ली फाइनल वेलोसिटी, और जो आपने जो आप बी से जी तक निकालोगे वो क्या आएगी आपके पास फाइनल माइनस इनिशियल, क्योंकि ओ से लेकर ए तक तो आपके पास क्या है यू, और बी से लेकर कंप्लीट सी तक क्या है, वी, तो final minus initial, V minus U, ठीक है। अब आपको फॉर्मूला लगाना है कि एरिया ऑफ द ट्रेपीजियम आपका होता है one by two sum of the parallel side into में वन नॉन पैरेलल साइड, ठीक है। पैरेलल साइड आपके पास आ गई one by two O A plus B C, ठीक है। ओ ए की वैल्यू आपके पास क्या है, यू, बी सी की वैल्यू क्या है आपके पास, वी, तो आपके पास आ गया यू प्लस वी इंटू में आपकी नॉन पैरेलल साइड कौन सी ली आपने, ओ सी, ठीक है। ये वाली आपकी क्या है, नॉन पैरेलल साइड, तो इंटू में क्या आ जाएगा आपके पास, टाइम आ जाएगा, ठीक है। One by two U plus V into में टाइम, ठीक है। अब देखो आप put the value of equation, इस वाले इक्वेशन में आप क्या करोगे, टी की वैल्यू पुट करोगे, ठीक है। जो फर्स्ट मोशन ऑफ इक्वेशन था वो आपको पता है, आपको वो क्या था, v is equal to U plus A T, ठीक है। उसको आप ये भी बोल सकते थे कि ये क्या आपका वेलोसिटी टाइम में रिलेशन, ठीक है, वेलोसिटी टाइम में रिलेशन वाली इक्वेशन है, v is equal to U plus A T. अब आपको यहाँ से क्या करना है, टी की वैल्यू निकालनी, तो v माइनस यू, यू को इस साइड लेके आओगे तो माइनस हो गया, हो जाएगा, v minus U is equal to A T आ जाएगा आपके पास। अब देखो आपको टाइम की वैल्यू निकालनी है तो ए किसके आ जाएगा, इसके अपॉन में आ जाएगा, तो यहाँ से टी की वैल्यू क्या आएगी आपके पास, v माइनस यू अपॉन में ए, ठीक है। तो आप जो ये वाली इक्वेशन है इसमें ये वाली वैल्यू पुट करोगे टी की, ठीक है। तो यहाँ से put the value of T, आप क्या करोगे, टी की वैल्यू पुट करोगे, S is equal to U plus V upon में क्या था आपके पास, टू था, इंटू में आप टी की वैल्यू पुट करोगे, यू माइनस वी अपॉन में ए, यू टी की जगह यू माइनस वी अपॉन में ए, ठीक है। तो आपके पास एक तो हो गया ए प्लस बी, एक हो गया आपके पास ए माइनस बी, यानी कि यू प्लस वी और यू माइनस वी, आपके पास क्या आ गया है, V, V square minus U square का फॉर्मूला बन गया। क्योंकि देखो आपके पास ए प्लस बी और ए माइनस बी होता है ना, उसका फॉर्मूला आता है A square minus B square. तो यू प्लस वी और यू, यू माइनस वी था आपके पास, आपके पास फॉर्मूला बन गया V square minus U square upon में टू इंटू एट, तो क्या हो गया टू ए। तो S is equal to V square minus U square upon two A, two A इस साइड जाएगा तो क्या आ जाएगा two S, V square minus U square is equal to two S. ये क्या आपकी जो थर्ड मोशन ऑफ इक्वेशन है वो है।